Hello everyone, welcome to new video. आज का यह वीडियो काफ़ी शानदार होगा क्योंकि आज के इस वीडियो हम लोग रूट का जोड़, रूट का घटाव, root ka guna, root ka bhag पढ़ेंगे, जो कि काफ़ी बेहतरीन टॉपिक है। अगर किसी भी बालक को दे दिया जाए थोड़ा अच्छे तरीके से गलत कर देता है। अगर आप पहले से पढ़े रहोगे तो बहुत ही आराम से लगा लोगे, ऐसी बात नहीं है। तो आज के इस वीडियो हम लोग रूट का जोड़ घटाव गुणा भाग को काफ़ी अच्छे तरीके से सीखेंगे। वीडियो शुरू से अंत तक देखिएगा, तभी आप हर एक चीज़ को क्या कर पाओगे, समझ पाओगे। और नहीं देखोगे शुरू से लेकर अंत तक, कुछ ही पार्ट देखोगे, जितना देखोगे उतना ही सीख पाओगे। चलिए हम लोग प्रश्नों को क्या करते हैं, लगाते हैं और मजा लेते हैं। हर एक प्रश्न का मजा लेंगे तब समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न है root five plus root five है। अगर इस टाइप का प्रश्न आता है तो इसका मान क्या होता है, जरा इस चीज को सीखो। अगर रूट के अंतर्गत सेम संख्या है तो यहाँ पर देखिए root five plus root five है, तो आप इस तरह से क्या लिख लीजिएगा, रूट फाइव लिख लीजिएगा, जो रूट के अंतर्गत संख्या है। और इसके बाहर कुछ भी नहीं है तो आप एक समझिएगा, यहाँ पर भी आप एक समझिएगा, और एक एक को जोड़ लीजिएगा, कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो इसका मान कितना आ जाएगा, टू रूट फाइव आ जाएगा। इसका मतलब अगर इस, इस तरह का सवाल रहेगा और आपसे पूछे इसका मान क्या होगा तो आप आराम से लगा लोगे। तो चलिए एक सवाल हम दे देते हैं। एक सवाल यहाँ पर लिखा गया हुआ है root four plus root four, इसका मान क्या होगा, रूट के अंतर्गत सेम संख्या है तो आप रूट के अंतर्गत जो सेम संख्या है उसको लिखो, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो आप एक समझो, यहाँ पर भी कुछ नहीं है तो आप एक समझो, एक एक कितना होगा, दो होगा, तो रूट टू रूट फोर इसका क्या होगा, उत्तर होगा। और अभी भी ये सॉल्व हो जाएगा टू रूट फोर, बातें समझ में आ रही है कि नहीं। अब यहाँ पर रूट फाइव नहीं सॉल्व हो जाता, क्यों, क्योंकि ऐसी संख्या जैसे देखो यहाँ पर रूट फोर का मान आप निकाल सकते हो, कैसे, इसे आप रूट फोर को आप टू इंटू टू लिख सकते हो, यानी वर्गमूल। अब यहाँ पर देखो दो सेम संख्याओं का एक पेयर बनेगा तो ये रूट से बाहर आ जाएगा, तो इसका मान क्या हो जाता है, दो हो जाता है। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है टू रूट फोर, क्या टू रूट फोर, तो दो है तो दो लिखिए। रूट चार का मान हमने कितना निकाला है, दो है, तो दो और रूट के बीच में कोई भी चिन्ह नहीं है तो गुणे का चिन्ह माना जाता है। रूट चार का मान कितना आ चुका है, दो, तो दो का गुणा दो में करो कितना आएगा, चार, यही इसका क्या होगा, उत्तर होगा। तब बालक समझ में आई बातें आप सभी लोगों को कि अगर ऐसा प्रश्न आ जाए आपके सम्मुख तो आप कैसे सॉल्व करोगे, थोड़ा चतुराई से सॉल्व करोगे, थोड़ा दिमाग ओपन करना पड़ेगा। चलिए अगला प्रश्न कराते हैं। अब देखिए रूट फाइव यानी परफेक्ट स्क्वायर, ऐसी संख्या जिसका हम दो संख्याओं का गुणा करें तो वो संख्या आ जाती है। जैसे चार है तो अगर दो गुणे दो करते हो तो चार आ जाता है, लेकिन अगर यहीं पर रूट पाँच लिख दें तो अगर आप ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जिसका आप गुणा करो कि पाँच आ जाए, यानी परफेक्ट स्क्वायर होनी चाहिए। तो जब परफेक्ट स्क्वायर रहता है तब आप उसका वर्गमूल बड़ी आसानी से लगा लेते हो, अगर नहीं है तो इसी तरह से करके छोड़ देना। चलिए ढेर सारे प्रश्न कराते हैं तब समझ में आएंगी बातें। यहाँ पर देखो रूट सेवन प्लस क्या, two root seven plus थ्री रूट सेवन लिख देता हूँ। अब इनको अगर आपको जोड़ना हो तो रूट सेवन और रूट सेवन है तो रूट सेवन लिख लेना, और दो और तीन जोड़ देना कितना हो जाएगा पाँच, यानी two root seven plus three root seven add करोगे फाइव रूट सेवन आएगा। ये इसका क्या होगा, उत्तर होगा। अगला प्रश्न कराते हैं, सारे प्रश्नों को ध्यान से समझोगे मजा आएगा। अगर एक बार समझ लिए तो मजा आएगा ही, लगाओगे तना तन सवाल लगेगा। अब यहाँ पर देखो, अगर मैं बोलूँ रूट सोलह प्लस रूट यहाँ पर लिख देता हूँ क्या सोलह, इसका मान क्या होगा। अब यहाँ पर देखो रूट के अंतर्गत सेम संख्याएं हैं तो रूट इस तरह से सोलह लिख लो। अब इसके बाहर कोई भी संख्या नहीं है तो एक समझो एक समझो, यानी एक एक जोड़ोगे टू रूट सोलह आ जाएगा। अब देखिए रूट सोलह का मान आप निकाल सकते हो, वो परफेक्ट स्क्वायर है। कैसे, रूट सोलह का मान क्या होगा, यहाँ पर दो है तो दो लिख लो, और रूट सोलह को आप क्या लिख सकते हो, फोर इंटू फोर लिख सकते हो, चार चौक सोलह हो जाएगा। अब रूट के अंतर्गत सेम संख्या है तो ये रूट से बाहर आ जाएगा, तो पहले से दो है तो दो लिखो, रूट से बाहर आ जाएगा तो इंटू फोर लिखो, चार दूना आठ इसका क्या होगा, उत्तर होगा। मजा आ रहा है कि नहीं सवाल को लगाने में? तो ऐसे सवाल आएंगे तो आप फंस जाओगे, नहीं सीखे रहोगे तो फंसोगे ही। तो ऐसे सवाल इस तरह से लगते हैं, समझ में आया बालक? अगला प्रश्न इसी, इसी से संबंधित लगाते हैं। जैसे देखो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ कितना आपका रूट पच्चीस ले लेता हूँ, और यहाँ पर प्लस ले लेता हूँ कितना रूट क्या ले लेता हूँ आपका, आपका कितना ले लूँ यार, सोलह ले लेता हूँ। अब यहाँ पर देखो मैं एक सवाल, इस सवाल को लगाने से पहले एक सवाल बताता हूँ, अब जरा ध्यान देना। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ रूट थ्री और यहाँ पर ले लेता हूँ मैं रूट टू। अब अगर देखिए रूट के अंतर्गत अगर सेम संख्या नहीं है और वो परफेक्ट स्क्वायर भी नहीं है, तब उसका मान क्या होता है, यही प्रश्न ही क्या हो जाएगा, उसका उत्तर हो जाएगा। रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है और इसका आप वर्गमूल भी नहीं निकाल सकते हो, लेकिन ऐसा प्रश्न रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है लेकिन आप उसका इसे सॉल्व कर सकते हो। कैसे, जरा ध्यान दो, क्योंकि रूट के अंतर्गत परफेक्ट स्क्वायर है, यानी अगर आप दो सेम संख्याओं का गुणा करोगे तो पच्चीस आ जाएगा, दो सेम संख्याओं का गुणा करोगे तो सोलह आ जाएगा। कैसे, जरा ध्यान दो। रूट पच्चीस को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव यानी पाँच पच्चीस पच्चीस, प्लस रूट सोलह को हम लिख सकते हैं फोर इंटू फोर लिख सकते हैं। तो अब ये दो सेम संख्याओं का एक पेयर बनेगा बाहर आएगा, ये भी दो सेम संख्याओं का एक पेयर बनेगा बाहर आ जाएगा, तो पाँच चौक कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यानी रूट फाइव प्लस रूट सोलह का मान कितना आ जाएगा, बीस आएगा। मजा आया कि नहीं? तो ऐसे जब सीखोगे तो मजा आएगा ही। चलिए अगला प्रश्न कराते हैं इसी बात पे। रूट सोलह प्लस रूट नौ है, इसको लगा लोगे कि नहीं? तो रूट सोलह का मान कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और रूट नौ का मान कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और चार तीन जोड़ दो सात हो जाएगा। ये इसका क्या होगा, उत्तर होगा। अब इस प्रश्न को जो बालक ना समझ पाए हो फिर से समझाता हूँ, ध्यान देना।
रूट सोलह को आप क्या लिख सकते हो, फोर इंटू फोर लिख सकते हो। अब जिनको अगर ना निकालना आता हो, बड़ी संख्या आ जाए तो सोलह है तो सोलह इस तरह से लिखो। अब इसका इस तरह से गुणनखंड निकालो, दो अठे सोलह, दो चौके आठ, दो दूना चार, दो एक के दो। बातें समझ में आएगी कि नहीं? आप इस तरह से भी कर सकते हो। तब इस तरह से रूट सोलह लिखना और यहाँ पर दो कितनी बार है, एक दो तीन चार बार, two into two into two into two लिखो। उसी तरह से रूट नौ है, बीच में प्लस का चिन्ह है, प्लस लिखो। रूट नौ है तो रूट नौ का आपको नौ को आप इस तरह से निकाल लो, तीन त्रिक्का नौ, तीन इक्के तीन। अब तीन दो बार है तो थ्री इंटू कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब आप जब आप वर्गमूल निकालते हो, दो सेम संख्याओं का एक पेयर बनेगा तो यहाँ से दो बाहर आएगा, यहाँ से दो बाहर आएगा, अब बीच में प्लस का चिन्ह है, यहाँ से तीन बाहर आएगा। अब इनको जब ऐड करोगे तो दो दूना चार हो जाएगा और चार प्लस कितना होगा, थ्री होगा, और चार तीन जोड़ोगे कितना आएगा, सात, इसका आंसर आएगा। और जब मैं इसका उत्तर डायरेक्ट निकाला था तो रूट सोलह का मान चार मैंने लिखा था और रूट नौ का मान मैंने तीन लिखा था और चार तीन आप जोड़े थे तब पर भी सात आया था। बातें समझ में आ गई। तो हर एक संभव तरीका हो रहा है, जितना मैं सोच रहा हूँ समझ रहा हूँ सारा आपको बताते हुए चल रहा हूँ, यानी हर तरीके से आपको समझा रहा हूँ, आपको समझ में आना चाहिए, तो आप हर तरीके से सीखने का प्रयास भी करिए। अब यहाँ पर four root three plus two root five है। अब सबसे पहले देख लिया करिए रूट के अंतर्गत सेम संख्या है कि नहीं है, तो सेम संख्या नहीं है और ये परफेक्ट स्क्वायर भी नहीं है, यानी इसका मान भी आप नहीं निकाल पाओगे। तो यही प्रश्न ही क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा। सबसे पहले इन प्रश्नों में यही चीज ध्यान देना है, अगर रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है तो देखो रूट उसका मान निकाल पाते हैं कि नहीं, वो परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं। परफेक्ट स्क्वायर का मतलब जैसे मैं बताता हूं, फिर से ध्यान देना, जैसे चार क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। चार को अगर हम टू इंटू टू लिख सकते हैं, बातें समझ में आई, यानी दो सेम संख्याओं का गुणा करोगे तो उतना संख्या आ जाएगा। चार हो गया और इसके बाद आपका नौ हो गया, नौ को आप थ्री इंटू थ्री लिख सकते हो, दो सेम संख्याओं का गुणा करोगे तो उनका मान कितना आ जाएगा, इतना आ जाता है। और इसके बाद सोलह हो गया, पच्चीस हो गया और छत्तीस हो गया और आपका उनचास हो गया और आपका चौंसठ हो गया, नौ नौ इक्यासी हो गया, दधाम सौ हो गया। ये सारी संख्याएं क्या हैं, परफेक्ट स्क्वायर हैं। इनका मान आप आराम से निकाल सकते हो, इनका वर्गमूल बहुत ही आराम से निकाल सकते हो। तो ऐसे संख्याओं को दिमाग में रखे रहना, ये सारे तब आपको आएंगे जब आप डेली पढ़ पढ़ोगे, तब आप समझोगे कि हाँ कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है। अच्छा पढ़बे नहीं करोगे तो कहाँ समझ में आएगा कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है, कौन सी क्या संख्या है। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है देखिए root ka ghatav है। अगर आप रूट का जोड़ सीख लियो तो root ka ghatav पन्ना पन्ना लगाओगे। कैसे, Root nine minus root nine है, रूट के अंतर्गत सेम संख्या उनको घटाना है तो इसका मान कितना आ जाएगा, शून्य आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो four root three minus two root three है। अब यहाँ पर देखो रूट के अंतर्गत सेम संख्या है तो रूट थ्री इसी तरह से लिख लो, और चार में से दो घटाओगे कितना आएगा, दो, यानी टू रूट थ्री इसका क्या होगा, उत्तर होगा। बातें समझ में आई। अब यहाँ पर four root five minus three root two है, रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है तो इसका मान ही यही प्रश्न है ही इसका क्या होगा, उत्तर होगा। बाबू बात समझ में आई। अब यहाँ पर देखो two root three minus root two है, इसके इसमें भी देखो रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है तो यही प्रश्न ही क्या होगा, इसका उत्तर होगा। मजा आया कि नहीं कुछ? यानी इसमें तो कुछ सॉल्व भी करना नहीं है, बस देखते ही बता देना है। अगर कोई पूछे ऐसा प्रश्न दे दे इसका मान क्या होगा तो बोल देना यार यही तो इस प्रश्न ही इसका उत्तर है। बातें समझ में आई कि नहीं? अब अगला प्रश्न कराते हैं, मस्त तरीके से शुरू होता है रूट का गुणा और root ka bhag. तो जितना ही जोश आपके अंदर होगा सारा जोश इसी में लगा देना, फिर मजा आ जाएगा। और जोश से जब जोश मिले तो टू जोश हो जाए, डबल जोश। अब यहाँ पर देखो two root five into three root five है, ऐसे प्रश्न आएंगे तो कैसे सॉल्व करोगे? ऐसे प्रश्न जब भी आपके सामने आए तो यहाँ पर जो रूट के बाहर जो संख्या है, इस रूट के बाहर जो संख्या है, इनका आपस में गुणा करना, यानी दो का गुणा तीन में करोगे दो तिहाई छः होगा, और root five into root five करोगे तो उसका मान कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। जरा ध्यान देना, जैसे देखो रूट फाइव है इंटू रूट फाइव है, अगर रूट के अंतर्गत सेम संख्या रहती है तो इसको हम इस तरह से लिख लेते हैं, और बीच में गुणा का चिन्ह है तो रूट फाइव बड़ा सा रूट लगाओ, फाइव इंटू फाइव लिखो। अब देखो दो सेम संख्याओं का एक पेयर बनता है तो ये रूट से बाहर आ जाता है तो इसका मान क्या होता है, पाँच होता है। इसीलिए अगर हम root five into root five करेंगे तो उसका मान कितना आएगा, पाँच आएगा। यानी अगर रूट के अंतर्गत सेम संख्या है उसका हम गुणा करा रहे हैं तो उसका मान क्या होगा, जो रूट के अंतर्गत संख्या होगा। अगर मैं root six into root six करा रहा हूं तो इसका मान सिक्स होगा। अगर मैं root seven into root seven करा रहा हूं तो इसका मान सेवन होगा। बातें समझ में आ गई? अब बातें आपको समझ में आ गई होंगी तो प्रश्न भी समझ में आएगा खटाखट। छह का गुणा पाँच में करोगे छह पंचे तीस, इसका क्या होगा, उत्तर होगा। उसी तरह से four root three into five root two है। अब इसमें देखो रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है, जब नहीं है तब क्या करोगे, चार का गुणा पाँच में करोगे चार पंचे बीस हो जाएगा। अब रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है तो तीन का गुणा दो में करो तीन दूना छह हो जाएगा, यही इसका क्या होगा, उत्तर होगा। बाबू बात समझ में आया? अब यहाँ पर two root twenty into three root two है, जरा इस चीज को ध्यान दो। अब यहाँ पर रूट के अंतर्गत सेम संख्या नहीं है, लेकिन रूट ट्वेंटी का मान आप निकाल सकते हो, वो परफेक्ट स्क्वायर है। लेकिन अगर नहीं निकालना चाहो तो भी मैं दिक्कत नहीं होगा, लेकिन दिक्कत कहाँ करेगा वो चीज़ मैं बताता हूँ। दो का गुणा तीन में करोगे दो तिहाई छः होगा। अब root twenty into root two करोगे तो कितना आ जाएगा, बीस दूना कितना आएगा, चालीस आ जाएगा। और चालीस क्या है आपका, चालीस क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। यानी ऐसी कोई भी संख्या है जिसका दो संख्याओं का गुणा करो सेम संख्या का चालीस आ जाए, तो कहोगे नहीं आएगा।
तो नहीं आएगा तो इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करोगे, जरा ध्यान देना। ये इस, यही इसका उत्तर नहीं है, समझ में आई बात है कि नहीं। रूट चालीस का अगर, अगर आप चालीस का इस तरह से गुणनखंड निकालो, दो से काटो आपका कितना आ जाएगा, दो दूना चार, बीस दूना चालीस, दो से काटोगे दो धाम में बीस हो जाएगा, दो से काटोगे दो पंचे दस होगा, पाँच से काटोगे एक होगा। अब यहाँ पर देख लो ध्यान से, अब यहाँ पर सिक्स है, सिक्स लिखो। रूट चालीस को आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पर दो कितनी बार है, तीन बार, two into two into two into five लिख लो। दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पाँच कितना होता है, चालीस होता है। अब देखो रूट के अंतर्गत सेम संख्या है, इसका एक पेयर बन जाएगा, दो खाली इसका पेयर नहीं बनेगा, तो सिक्स है तो सिक्स लिख लो। अब इस बाहर आ जाएगा तो इंटू कितना हो जाएगा आपका, टू हो जाएगा। अब रूट के अंतर्गत क्या बच रहा है, टू इंटू फाइव बच रहा है, तो रूट के अंतर्गत टू इंटू फाइव लिखो। टू इंटू फाइव का मान कितना होता है, जरा इसको नीचे करें, बहुत ही मस्त चीज बता रहे हैं, इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं। अब इसको सॉल्व करो, यहाँ पर छह दूना कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, और रूट के अंतर्गत कितना हो जाएगा, पाँच दूना कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, यानी बारह रूट दस इसका क्या होगा, उत्तर होगा। अगर इसी चीज को आप जैसे यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर ये थी, इसी को सॉल्व कर लिए होते तो मजा आ गया होता। कैसे, जरा ध्यान दो, मजा लेते हुए चलो तब ना मजा आएगा। यहाँ पर देखो टू है तो इस तरह से आप टू लिखो। रूट ट्वेंटी का मान कितना हो जाता, अगर आप कितना हो जाता, इसे आप पाँच बीस को आप क्या लिख सकते हो, फाइव इंटू फोर लिख सकते हो। अब फोर जब लिख सकते हो तो फोर को भी आप तोड़ के लिख सकते हो, टू इंटू टू लिख सकते हो। बातें समझ में आई। अब यहाँ पर दो हो जाता और ये रूट से बाहर आ जाता तो इंटू टू लिखा जाता, ये रूट फाइव अंदर रहता, और इधर कितना होता, थ्री रूट टू रहता। अब जरा ध्यान दो, दो गुणे दो करोगे दो दूना चार हो जाएगा। बातें समझ में आ रही हैं कि नहीं? ये थ्री रूट टू है यार, सिक्स कैसे लिखा गया। अब यहाँ पर रूट फाइव इंटू कितना है इधर, दो दूना चार और चार तिहाई कितना हो जाता भाई साहब आपका बारह हो जाता। और यहाँ पर देखो root five into root two कर देते कितना आ जाता, दस आ जाता। बारह रूट दस इसका क्या आ जाता, उत्तर आ जाता। अब यहाँ पर देखो अगला प्रश्न है थ्री रूट साठ इंटू फाइव रूट ट्वेंटी है। अब जरा ध्यान दो, इस प्रश्न को थोड़ा मैं बदल देता हूँ तब मजा आएगा। अब यहाँ पर देखो मैं यहाँ पर क्या लिख दूँ, छत्तीस लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ क्या, उनचास लिख देता हूँ। अब यहाँ पर देखो ये क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, यानी ऐसी संख्याओं का गुणा करोगे तो उनचास आ जाएगा, दो सेम संख्याओं का गुणा करोगे छत्तीस आ जाएगा। तो ये सब जब आप जानते रहोगे, टेबल याद रहेगा, तब बहुत ही आराम से लगा पाओगे। जैसे एक से ले दो से लेके दस तक का टेबल, टेबल ग्यारह से लेके आपका कम से कम से कुछ नहीं तो पंद्रह सोलह तक का टेबल याद होना चाहिए, वैसे बीस तक हमेशा याद रखा करो। अब यहाँ पर देखो थ्री है तो थ्री लिख लो। रूट उनचास का मान क्या होगा, इसको आप सेवन इंटू सेवन लिख लोगे, सात सत्ते उनचास होगा। तो यहाँ पर इंटू फाइव है, फाइव लिखो। रूट छत्तीस है, इसका आप सिक्स इंटू सिक्स लिख सकते हो। तो इसका मान कितना आएगा, थ्री रूट दो सेम संख्याओं का पेयर बनेगा, बाहर आ जाएगा। अब इंटू फाइव दो सेम संख्याओं का पेयर बनेगा, बाहर आ जाएगा। अब सॉल्व कर लो, सात त्रिक कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, इंटू छप्पन छः कितना है, तीस है। अब इनका गुणा कर लो, इक्कीस शून्य कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, और इक्कीस का गुणा तीन में कर लो, तीन एक के तीन हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा, छः सौ कितना हो जाएगा, तीस, इसका क्या होगा, उत्तर होगा। तो जब भी ऐसे प्रश्न आए इनको इसी तरह से फटाफट से सॉल्व किया करिए। चलिए अब अगला प्रश्न कराते हैं, शायद रूट के भाग से मुलाकात हो जाए और नाम लिए मुलाकात हो ही गया। अब इन प्रश्नों को लगाते हैं फिर मजा आएगा। देखो क्या मजा आएगा। रूट आठ भागे रूट आठ, इसे आप इस तरह से लिख लेना, रूट एट भागे रूट एट, और रूट आठ से रूट आठ में भाग दोगे तो उसका मान कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। बातें समझ में आई। टू रूट थ्री भागे रूट थ्री है तो इससे आप इस तरह से लिखो टू रूट थ्री भाग देना है रूट थ्री से। अब रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा तो इसका मान कितना आ जाएगा, दो आएगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न करते हैं, फोर रूट सोलह है तो इसे आप फोर रूट इस तरह से सोलह लिखो। अब देखिए फोर रूट सोलह, इसको हमने फोर रूट सोलह लिख दिया और ये टू रूट नाइन है, भाग देना है तो यहाँ पर टू रूट इस तरह से नाइन लिखो। रूट सोलह क्या है, यानी सोलह क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है तो उसका मान निकल जाएगा। तो यहाँ पर चार है तो इस तरह से आप क्या करो, चार लिखो। रूट सोलह को आप क्या लिखो, रूट सोलह का मान कितना आएगा, चार आएगा, तो फोर इंटू फोर हो जाएगा। रूट सोलह है तो इसे आप इस तरह से लिख सकते हो, फोर इंटू फोर लिख सकते हो। ये इसका एक पेयर बनेगा, ये रूट से बाहर आ जाएगा तो हमने चार यही लिख लिया। बटे इसी तरह से दो है तो दो लिखो। रूट नाइन का मान कितना होता है, रूट नाइन का मान होता है इस तरह से थ्री इंटू थ्री होता है। इनका एक पेयर बनेगा, रूट से बाहर आ जाएगा तो दो है तो दो लिख लिया, रूट नाइन का मान कितना आएगा, तीन आएगा। अब इन्हें आप आराम से सॉल्व कर लो। जब सॉल्व करोगे चार चौक कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, और दो दो तिहाई कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब इसे काट सकते हो, दो तिहाई छः हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, आठ बटे तीन इसका क्या होगा, उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न कराते हैं, अगला प्रश्न कराते हैं। अगला प्रश्न कैसे सॉल्व होगा, जरा तथ्य को ध्यान दो। अब अगला प्रश्न है छह रूट पंद्रह है, छह रूट पंद्रह है तो इसे सिक्स रूट इस तरह से फिफ्टीन लिखो। भाग देना है किसमें, टू रूट कितना, थ्री से। बातें समझ में आई। दो से छह को काट लो, दो के दो, दो तिहाई छह हो जाएगा, और थ्री रूट कितना, थ्री रूट फिफ्टीन, अब देखो थ्री रूट फिफ्टीन अपान नीचे आ जाएगा रूट थ्री। अब लेकिन इसमें आप root root फिफ्टीन को भी सॉल्व कर सकते हो, थोड़ा सा ध्यान दोगे ना तब ऐसे ऐसे प्रश्न लगा पाओगे, वरना नहीं लगेगा। अब यहाँ पर रूट फिफ्टीन जो है, यहाँ पर थ्री है तो थ्री लिखो। रूट फिफ्टीन को आप क्या लिख सकते हो, जैसे यहाँ पर देखो रूट फिफ्टीन अगर है तो इसे आप root three into root five लिख सकते हो। बातें समझ में आई। तो यहाँ पर हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री है तो थ्री लिख लो, और रूट फिफ्टीन को हम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री इंटू रूट इस तरह से फाइव लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, फाइव लिख सकते हैं। Root three into root five करोगे, root three into root five करोगे तो कितना आएगा, root three into root five करोगे तो रूट फिफ्टीन ही आएगा। अब नीचे क्या था, रूट थ्री था, रूट थ्री लिख लो। रूट थ्री से रूट थ्री कटेगा तो आपका कितना आएगा, थ्री रूट फाइव आएगा। तो इसका मान कितना आएगा, थ्री रूट फाइव, इसका क्या होगा, उत्तर होगा। जब भी ऐसा प्रश्न आएगा थोड़ा ध्यान रखना, चतुराई से सॉल्व करना, तभी आपका उत्तर सही आएगा। तो प्रश्नों की संख्या यहाँ पर हुई समाप्त।
बातें समझ में आ गई। तो इस तरह के जो भी प्रश्न मैं कराया हूँ, ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था। तो ऐसे प्रश्नों को आप ध्यान रखा करिएगा, सवाल को लगाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बहुत अच्छे तरीके से आपको बताए हैं, आशा करता हूँ मेरे द्वारा बताया गया तरीका आपको समझ में भी आया होगा। तो मिला जाए नेक्स्ट क्लास में किसी और टॉपिक के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना। Thanks for watching.